अद्यक्षम होदाई, संयुक्त राष्ट की पच्चतरवी वर्षगाट पर मैं भारत के 130 करोड से जादा लोगों की तरफ से प्रतेग सदस्य देश को बहुत बहुत बधाई देता हूँ. भारत को इस बात का बहुत गर्व है कि वो संयुक्त राष्ट के संस्थापक देशों में से एक है. आज के इस अइतिहास्टिक अउसर पर मैं आप सभी के सामने भारत के 130 करोड लोगों की भावनाएं इस वैश्विक मंच पर साजा करने आया. अध्यक्ष महोदय, 1945 की दुनिया निश्चित तौर पर आज से बहुत अलग थी. पूरा वैश्विक माहोर, साधन, संसाधन, समस्याएं, समाधान, सब कुछ भिन्द थे. ऐसे में विश्व कल्याण की भावना के साथ, जिस संसाधा का गठन हुआ, जिस स्वरूप में गठन हुआ, वो भी उस समय के हिसाब से ही था. आज हम एक बिलकुल अलग दौर में हैं, 21 सदी में हमारे वरतमान की, हमारे भविश्य की आवशक्ताएं और चनौतियां अब कुछ और है, इसलिए, आज पूरे विश्व समुदाय के सामने, एक बहुत बड़ा सवाल है, कि जिस संस्ता का गठन, तब की परिश्यतियों में हुआ था, उसका स्वरूप, क्या आज भी प्रासंगीक है? सदी बदल जाएं, और हम न बड़लें, तो बडलाव लाने की ताकत भी कमजोर हो जाती है, अगर हम बीते 75 वर्सों में संयुक्तराश की उपलब्दियों का मुल्यांग दन करें, तो अनेक उपलब्दियां दिखाई देती हैं, लेकिन इसके साथ ही अनेक ऐसे उधारण भी हैं, जो संयुक्तराश के सामने गंबीर आत्ममन्थन की आवशक्तां खड़ी करते हैं, ये बात सही है कि कहने को तो तीसरा विश्विद नहीं हुआ, लेकिन इस बात को नकार नहीं सकते कि अनेकों युद्ध हुए, कि अनेकों ग्रह युद्ध भी हुए, कितने ही आतं की हमलों ने पूरी दुनिया को थर्रा कर रख दिया, खुन की नदिया बहती रही, इन युद्धों में, इन हमलों में, जो मारे गए, वो हमारी आपकी तरह इंसानी थे, वो लाखों मासूम बच्चे, जिने दुनिया पर चा जाना था, वो दुनिया छोड़ कर चले गए, कितने ही लोगों को, अपने जीवन भर की पूंजी, गवानी पड़ी, अपने सपनों का घर छोड़ना पड़ा, कुछ समय, और आज भी, सयुप्तर राज के प्रयास क्या परियाप्त थे, पिछले आठ नव महने से पुरा विश्व, कोरोना वैश्वीक महामारी से संगर्ष कर रहा है, इस वैश्वीक महामारी से निपटने के प्रयासों में, सयुप्तर राष्ट कहां है, एक प्रभाव साली रिस्पोंस कहां है, अध्यक्ष महवदय, सयुप्तर राष्ट की प्रतिक्रियाओं में बढ़लाओ, व्यवस्थाओं में बढ़लाओ, स्वरूप में बढ़लाओ, आज समय की माँग है, अचाई है कि भारत के लोग सयुप्तर राष्ट के रिफॉर्म को लेकर जो प्रोसेस चल रहा है, उसके पूरा हुने का बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं, आज भारत के लोग किन्तित है कि क्या ये प्रोसेस कभी एक लॉजिकल एंड तक पहुँच पाएगा, आखिर कब तक भारत को सयुप्तर राष्ट के डिसिजन मेंकिंग स्ट्रक्चर से अलग रखा जाएगा, एक ऐसा देश जो दुनिया का सबसे बड़ा लोगतंत्र है, एक ऐसा देश जहां विश्वकी अठारा प्रतिसत से जादा जनसंख्या रहती है, एक ऐसा देश जहां सैंक्डो भाशाये हैं, सैंक्डो बोलिया हैं, अनेको पंथ हैं, अनेको विचारदारा हैं, जिस देश ने सैंक्डो वर्षों तक वैश्वीक अर्थेववस्ता का नेत्रुत्व करने और सैंक्डो वर्षों की गुलामी दोनों को जिया है, अध्यक्ष महोदय, जब हम मजबूर थे, तो दुनिया को कभी सताया नहीं, जब हम मजबूर थे, तो दुनिया पर कभी बोज नहीं बनें, अध्यक्ष महोदय, जिस देश में हो रहे परिवर्टनों का प्रभाव, दुनिया के बहुत बड़े हिस्से प्रपड़ता है, उस देश को आखिर कब तक इंतजार करना पड़ेगा, अध्यक्ष महोदय, सयुक्तराष्ट, जिन आदर्शों के साथ स्थापिद हुआ था, और भारत की मूल दार्थनिक सोच, बहुत मिलती जुलती है, अलग नहीं है, सयुक्तराष्ट के इसी हॉल में, ये शब्द अने को बार गुंजा है, वसुधैव कुटुम कम, हम पूरे विश्व को एक परिवार मानते हैं, ये हमारी संस्कृती, संस्कार और सोच का हिस्सा है, सयुक्तराष्ट में भी, भारत ने हमेशा, विश्व कल्यान को ही प्रात्विक्ता दी है, भारत वो देश हैं, जिसने शांती की स्थापना के लिए, लगभग पचास पीस किपिंग मिशन्स में, अपने जांबाच सैनिक भेजे, भारत वो देश हैं, जिसने शांती की स्थापना में, सबसे जांदा अपने वीर सैनिकों को खोया है, आज प्रतेग भारतवासी संयुक्तर राष्ट में अपने योगदान को देखते हुई है, संयुक्तर राष्ट में अपनी व्यापक भूमी का भी देख रहा है, अध्यक्ष महोदय, दो अक्तूबर को, International Day of Non-violence और 21 जून को, International Day of Yoga, इनकी पहल भारत ने ही की थी, Coalition for Disaster Resilience Infrastructure और International Solar Alliance ये भारत के ही प्रयास है, भारत ने हमेशा पूरी मानव जाती के हित के बारे में सोचा है, न की अपने निहित स्वार्तों के बारे में है, भारत की नीतियां हमेशा से इसी दर्शन से प्रेडित रही है, भारत की नेबर्वूड फर्स्ट पॉलिसी से लेकर, एक्ट इस पॉलिसी तक, सिकुरिटी एंड ग्रोथ फर आल इन दे रिजियन, इसकी सोच, या फिर, इंडो पैसिविक शेत्र के प्रत की हमारे विचार, सभी में इस दर्शन की जलग दिखाई देती है, भारत की पार्टर्शिप्स का मारदर्शन भी यही सिद्धान तय करता है, भारत जब किसी से दोस्ती का हाथ बढ़ाता है, तो वो किसी तीसरे के खिलाब नहीं होती, भारत जब विकास की साजेदारी मजबूत करता है, तो उसके पीछे किसी साथी देश को मजबूर करने की सोच नहीं होती, हम अपनी विकास यात्रा से मिले अनुभाव साजा करने में कभी पीछे नहीं रहते हैं, अध्यक्ष महोदाए, पैंडेमिक के इस मुश्किल समय में भी भारत की फार्मा इंडिस्ट्री ने एक सो पचास से अधिक देशों को जरूरी दवाईयां भेजी हैं, विश्व के सबसे बड़े वैक्षिन उत्पादक देश के तौर पर, आज मैं वैश्वीक समुदाय को एक और आश्वाशन देना चाहता हूं, भारत की वैक्षिन प्रोड़क्षन और वैक्षिन डिलिवरी च्छमता, पूरी मानवता को इस संकर से बहार निकालने के लिए काम आयेगी, हम भारत में और अपने पडोस में, फेज थ्री क्लिनिकल ट्राइल्स की तरफ बढ़ रहे हैं, वैक्षिन की डिलिवरी के लिए, कोल्ड चेइन और स्टोरेज जैसिक शमता बढ़ाने में भी, भारत सभी की मदद करेगा, अध्यक्ष महोदाए, अगले वर्ष जन्वरी से भारत सुरक्षा परिशत के अस्थाई सदसे के तौर पर भी, अपना दाईत्व निभाएगा, दुनिया के अनेक देशों ने भारत पर जो विश्वास जताया है, मैं उसके लिए सभी साथी देशों का आभार प्रगड करता हूँ, विश्व के सबसे बड़े लोगतंत्र होने की प्रतिष्ठा और इसके अनुभव को हम विश्व हित के लिए उप्योग करेंगे, हमारा मार्ग जन कल्यान से जग कल्यान का है, भारत के आवाज हमेशा शान्ति, सुरक्षा और सम्रुद्ध के लिए उठेगी, भारत की आवाज मानवता, मानवजाती और मानविय मुल्यों के दुश्वन, आतंकबाद, अवेद हत्यारों की तसकरी, ड्रग्स, मनी लॉंडरिंग के खिलाब उठेगी, भारत की सांस्कृतिक दरोहर, संस्कार, हजारों वर्षों के अनुभव, हमेशा, विकास सिल्देशों को ताकत देंगे, भारत के अनुभव, भारत की उतार चड़ाव से भरी विकास यात्रा, विश्व कल्यार के मार्ग को मजबूत करेगी, अध्यक्ष महोदाय, बीते कुछ वर्षों में, रिफार्म, पर्फार्म, ट्रांस्फार्म, इस मंत्र के साथ, भारत ने करोडों भारतियों के जीवन में बड़े बड़लाव लाने का काम किया है, या अनुभाव विश्व के बहुत से देशों के लिए उतने ही उप्योगी है, जितने हमारे लिए, सिर्फ चार-पांच साल में, चार सो मिलियन से जादा लोगों को बैंकिंग सिस्टिम से जोड़ना आसान नहीं था, लेकिन भारत ने ये करके दिखाया, सिर्फ चार-पांच साल में, छेसो मिलियन लोगों को ओपन ड़ेफिकेशन से मुक्त करना आसान नहीं था, लेकिन भारत ने ये करके दिखाया, सिर्फ दो-तीन साल में, पांच सो मिलियन से जादा लोगों को, मुप्त इलाज की सुविदा से जोड़ना आसान नहीं था, लेकिन भारत ने ये करके दिखाया, आज भारत डिजिटल टांजेक्शन के मामले में, दुनिया के अग्रणी देशों में है, आज भारत अपने करोडो नागरिकों को, डिजिटल एक्सेस देकर, एम्पावर्मेंट और ट्रांस्परंसी सुनिश्चित कर रहा है, आज भारत वर्ष दोहजार पचीश तक, अपने प्रतेक नागरिक को, टीबी से मुक्त करने के लिए, बहुत बड़ा अभियान चला रहा है, आज भारत अपने गाउं के, एक्सो पचास मिलियन गरों में, पाइप से पीने का पानी पहुचाने का, अभियान चला रहा है, कुछ दिन पहले ही, भारत ने, अपने छे लाग गाउं को, ब्रॉड बेंड अप्टिकल फाइबर से कनेक करने की, बहुत बड़ी योजना की शुरुवात की है, अध्यक्ष महोदय, पैंडेमिक के बाद बनी परिस्तित्यों के बाद, हम आत्मन निर्भर भारत के विजन को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, आत्मन निर्भर भारत अभ्यान ग्लोबल एकोनामिक के लिए भी एक फोर्स मल्टिप्लायर होगा, भारत में आजे सुनिश्चित किया जा रहा है कि सभी योजनाओं का लाप बिना किसी भेदभाव प्रतेक नागरिक तक पहुँचे, विबन एंटरप्राइज और लिडर्शिप को प्रमोट करने के लिए भारत में बड़े स्तर पर प्रयास चल रहे हैं, आज दुनिया की सबसे बड़ी माइक्रो फाइनासिंग स्कीम का सबसे जाना लाब भारत की मैलाय ही उठा रही है, भारत दुनिया के उन देशों में से एक है जहां महिलाओं को 26 विक्स की पेड मैटरनिटी लिव दी जा रही है, भारत में ट्रांसजेंडर्स के अधिकारों को सुरक्षा देने के लिए भी कानूनी सुधार दिये गए हैं, अध्यक्ष महोदाय भारत विश्व से सिखते हुए, विश्व को अपने अनुभव बाणते हुए आगे बढ़ना चाहता है, मुझे विश्वास है कि अपने पचत्तरवे वर्ष में संयुक्त राष्ट और सदस्य सभी देश इस महान संस्ता की प्रासंजित्ता बनाये रखने के लिए और प्रतिबद्ध होकर काम करेंगे, संयुक्त राष्ट में संतुलन और संयुक्त राष्ट का ससक्ति करांग विश्व कल्यार के लिए उतना ही अनिवार्य है, आईए संयुक्त राष्ट के पच्चतरवे वर्ष पर हम सम मिलकर अपने आपको विश्व कल्यार के लिए एक बार फिर समर्पीत करने का प्रमले, धन्यवाद.